दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में महामारी घोषित हुई ब्लैक फंगस, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी जानकारी। जी हां, बिहार की नीतीश सरकार ने ब्लैक फंगस के लगातार बढ़ते मामलों के मद्देनजर इसे महामारी घोषित कर दिया है। इसकी जानकारी स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने दी है। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों ने बताया था कि ब्लैक फंगस को लेकर केंद्र सरकार से दिशा निर्देश मिलने के बाद इसे आपदा कानून के तहत महामारी घोषित किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बनेगा देश का सबसे बड़ा ग्यारह किलोमीटर लंबा सिक्स लेन पुल, लागत बयालीस सौ करोड़ रुपए, पटना की घटेगी दूरी। जी हां, पटना रिंग रोड के तहत बनने वाले शेरपुर दिघवारा सिक्स लेन पुल के लिए जमीन अधिग्रहण की अधिसूचना जारी हो गई है। सूबे के लोगों के लिए यह ब्रिज बड़ी राहत का सौगात है। बयालीस सौ करोड़ की लागत से बनने वाले छह लेन के इस ब्रिज से बिहार के तीन जिलों को विशेष लाभ मिलेगा। सारण प्रमंडल के तीन जिले सिवान, गोपालगंज और सारण जिले से पटना व बिहाटा एयरपोर्ट की दूरी काफी कम हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शेरपुर दिघवारा सिक्स लेन ब्रिज पर बयालीस सौ करोड़ रुपए की करीब खर्च किया जाएगा। इसकी लंबाई ग्यारह किलोमीटर तक होगी। इस पुल के बनने से सारण प्रमंडल के तीन जिलों सिवान, गोपालगंज और सारण के लोगों को सीधा फायदा पहुंचेगा। अगली बड़ी खबर, चक्रवर्ती तूफान यस की वजह से दस जोड़ी स्पेशल ट्रेनें रद्द। आइए जानते हैं कौन से ट्रेनों को रद्द किया गया है। जी हां, चक्रवर्ती तूफान यास की वजह से रेल सेवा प्रभावित होगी। नुकसान की आशंका को देखते हुए रेलवे ने सुरक्षात्मक कदम उठाते हुए भुवनेश्वर, पुरी, यशवंतपुर आदि स्टेशनों से चलने वाले कुछ स्पेशल ट्रेनों का परिचालन अस्थायी तौर पर रद्द कर दिया गया है। इसमें पटना, मुजफ्फरपुर और जयनगर से खुलने या पहुंचने वाले तीन जोड़े और पूर्व मध्य रेल के कोडरमा, गया, सासाराम, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन आदि स्टेशनों से होकर नई दिल्ली आनंद विहार टर्मिनल को जाने या आने वाले सात जोड़े स्पेशल ट्रेन शामिल है। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर यशवंतपुर स्पेशल ट्रेन का परिचालन चौबीस मई को रद्द रहेगा। इसके अलावा एर्नाकुलम पटना स्पेशल ट्रेन का परिचालन पच्चीस मई को बंद रहेगा। पटना एर्नाकुलम स्पेशल ट्रेन जिसकी ट्रेन संख्या zero two six double four अट्ठाईस मई को रद्द रहेगा। पूरी जयनगर स्पेशल ट्रेन का परिचालन सत्ताईस मई को रद्द रहेगा। जयनगर पुरी स्पेशल ट्रेन का परिचालन उनतीस मई को रद्द रहेगा और पटना पुरी स्पेशल ट्रेन का परिचालन छब्बीस मई को रद्द रहेगा। इसके अलावा ट्रेन संख्या zero double two five four Bhagalpur Yesvantpur special train का परिचालन छब्बीस मई को रद्द रहेगा।
अगली बड़ी खबर, कोरोना काल में गरीबों को घर के लिए तुरंत मिलेगा राशि, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिया आदेश। जी हां, कोरोना काल में परेशानियों का सामना कर रहे गरीब परिवारों को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने अधिकारियों को बड़ा दिशा निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि गरीबों को घर बनाने के लिए तुरंत पैसे दिए जाएंगे। घर बनाने के क्रम में लोगों को रोजगार मिलेगा और ग्रामीण अर्थव्यवस्थाओं को भी लाभ होगा। सी एम नीतीश ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री आवास योजना, मुख्यमंत्री आवास योजना, जीविका तथा सतत जीविकोपार्जन योजना की समीक्षा करते हुए यह बातें कही है। उन्होंने कहा कि इन दोनों आवास योजनाओं के काम में और तेजी लाई जाए। इसके तहत जिनका भी घर बनना है उनका निर्माण जल्द से जल्द हो। बड़ी खबर, बिहार के ग्रामीण इलाकों के तेईस पी एच सी में बनेंगे आइसोलेशन सेंटर, ऑक्सीजन लेवल सही करने की होगी व्यवस्था। जी हां, पटना जिले के ग्रामीण इलाकों में स्थित तेईस में पांच बेड का आइसोलेशन सेंटर बनाया जाएगा। इसके लिए oxygen cylinder, oxygen concentrator, pulse oximeter, bed, ambulance व अन्य जरूरत के सामान की खरीद की जाएगी। सिविल सर्जन विभास सिंह ने सभी पी एच सी की वर्तमान स्थिति के संबंध में जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह द्वारा मांगी गई रिपोर्ट को डी डी सी रिची पांडे को सौंप दिया गया है। जानकारी के अनुसार कोरोना की तीसरी लहर आने की जो संभावनाएं जताई जा रही है उसमें काफी कम समय है, जिसके कारण किसी भी ग्रामीण इलाके के पी एच सी को तुरंत ही बेहतर अस्पताल बनाना संभव नहीं है। इसीलिए पहले चरण में आइसोलेशन सेंटर बनाया जा रहा है ताकि वैसे मरीज जिनका ऑक्सीजन लेवल नब्बे से तिरानवे के बीच हो उन्हें भर्ती कर उनका इलाज हो सके और उनका सही ऑक्सीजन लेवल वापस आ सके। अगली बड़ी खबर, अब निजी नर्सिंग होम को चिपकाना होगा इलाज का खर्चा। कोरोना के इलाज के नाम पर नहीं चलेगी मनमानी, सरकारी दर पर इलाज नहीं करेंगे तो होंगी कार्रवाई। जी हां, गया जिले में चला रहे नर्सिंग होम के संचालक अब कोरोना के इलाज के नाम पर मरीजों की जेब खाली नहीं कर पाएंगे। सरकार की ओर से निर्धारित राशि से अधिक वह मरीजों से नहीं ले सकेंगे। हर एक नर्सिंग होम को इलाज में आने वाले खर्च का रेट चार्ट नर्सिंग होम के फ्रंट पर ही चिपकाना होगा। रेट चार्ट से अधिक रुपये वसूलने की शिकायत पर जिला प्रशासन व स्वास्थ्य विभाग कड़ी कार्रवाई करेगा। गांव से लेकर शहर तक खुले नर्सिंग होम के संचालकों द्वारा कोरोना के इलाज के नाम पर लूट मची थी। इस बाबत जिला प्रशासन को लगातार शिकायतें मिल रही थी। अब उन्होंने नर्सिंग होम के संचालकों को यह निर्देश दे दिया है। अगली बड़ी खबर, एक जून से गोल्ड पर हॉल मार्किंग अनिवार्य। राज्य के पच्चीस हजार ज्वेलर्स में से अभी तक सात सौ बिरानवे ही बी I S से रजिस्टर्ड, अड़तीस में बारह जिलों में ही हॉल मार्किंग सेंटर। जहां गोल्ड ज्वेलरी पर एक जून से हॉल मार्किंग अनिवार्य हो जाएगी। यह बिहार के करीब पच्चीस हजार ज्वेलर्स के लिए परेशानी का सबब बनने जा रहा है। राज्य के अड़तीस में से बारह जिलों में ही हॉल मार्किंग सेंटर है। छब्बीस जिलों के ज्वेलर्स को हॉल मार्किंग के लिए उन्हीं के पास जाना होगा। पाँच मई से संपूर्ण लॉकडाउन होने से ज्वेलर्स हॉल मार्किंग की कोई तैयारी नहीं कर सके हैं। लॉकडाउन की अवधि में उनके लिए कहीं आना जाना भी कठिन होगा। ग्राहक भी बिना हॉल मार्क वाले आभूषण को नहीं ले पाएंगे। इसके साथ ही ज्वेलर्स को गोल्ड ज्वेलरी कारोबार के लिए ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड से रजिस्ट्रेशन करना भी आवश्यक होगा। बिना बी I S registration के गोल्ड ज्वेलरी नहीं बेच सकेंगे। राज्य के पच्चीस हजार ज्वेलर्स में से अभी तक सात सौ बिरानवे ही बी I S से रजिस्टर्ड हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में घटकर आधे हुए कोरोना के मामले। पिछले चौबीस घंटे में मिले चार हजार तीन सौ पचहत्तर नए संक्रमित मरीज। संक्रमण दर में जारी है गिरावट। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार कमी आ रही है। राज्य में कोरोना का संक्रमण दर तीन दशमलव ग्यारह फीसदी हो गई है। पिछले चौबीस घंटे में संक्रमण दर में एक दशमलव एक फीसदी की गिरावट आई है। राज्य में पिछले चौबीस घंटे में चार हजार तीन सौ पचहत्तर नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इसके अलावा पटना में सर्वाधिक सात सौ पच्चीस नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। राज्य के सोलह जिलों में सौ से अधिक नए संक्रमित की पहचान की गई है। अररिया में एक सौ सोलह, बेगूसराय में एक सौ संतानवे, पूर्वी चंपारण में एक सौ बाईस, गया में एक सौ नब्बे, गोपालगंज में एक सौ पैंतालीस, कटिहार में एक सौ पचासी, मधुबनी में एक सौ उन्नीस, मुंगेर में एक सौ चौदह, मुजफ्फरपुर में चार सौ चार, नालंदा में एक सौ, पूर्णिया में एक सौ पचपन, समस्तीपुर में दो सौ सोलह, सिवान में एक सौ इकतीस, सुपौल में एक सौ बत्तीस, वैशाली में एक सौ सत्रह और पश्चिमी चंपारण में एक सौ तैंतीस नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट में तेईस मई से बीस जून तक गर्मी की छुट्टी। जी हां, पटना हाईकोर्ट प्रशासन ने गर्मी की छुट्टियां घोषित कर दी है। इसे लेकर नोटिस जारी की गई है। पटना हाईकोर्ट में तेईस मई से बीस जून तक गर्मी की छुट्टी रहेगी। पटना हाईकोर्ट प्रशासन की तरफ से जारी नोटिस के अनुसार जरूरी मामले की सुनवाई के लिए वेकेशन बेंच गठित की गई है। जरूरी मामले की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए की जाएगी। अवकाश के दौरान अधिवक्ता ई फाइलिंग द्वारा केस दाखिल नहीं कर सकेंगे। इसके अलावा हाईकोर्ट के वेकेशन बेंच में केवल जरूरी मामले की मेंशनिंग हो सकेगी। अगली बड़ी खबर, लालू यादव को मिली राहत, डी एल एफ रिश्वत मामले में सी बी आई ने दी क्लीन चिट। जी हां, बड़ी खबर आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़ी है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के लिए राहत की खबर है। दरअसल तीन साल पुराने डी एल एफ रिश्वत मामले में सी बी आई ने उन्हें क्लीन चिट दे दी है। गौरतलब है कि लालू प्रसाद यादव इन दिनों जमानत पर बाहर है। खराब स्वास्थ्य के आधार पर उन्हें अप्रैल महीने में जमानत दे दी गई थी। इससे पहले उन्होंने करीब तीन साल जेल में बिताए थे। अब डी एल एफ रिश्वत मामले में सी बी आई ने लालू यादव को क्लीन चिट दे दी है। अगली बड़ी खबर, बिहार झारखंड में एन सी सी ने बढ़ाई साढ़े चार हजार सीटें, प्राइवेट स्कूलों के बच्चों को अब अधिक फायदा। जी हां, राज्य के निजी व अर्ध सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे अब एन सी सी में शामिल होकर अपने जीवन को नई ऊंचाई प्रदान कर सकते हैं। सरकार की ओर से जूनियर डिविजनल और जूनियर विंग के लिए देश भर में एक लाख कैडेट रिक्तियों की मंजूरी दे दी गई है। रक्षा मंत्रालय की ओर से जारी दिशा निर्देश के अनुसार एन सी सी के पूर्ण स्व वित्त पोषण योजना के तहत एन सी सी कैडेटों की संख्या में बढ़ोतरी है। इससे बिहार व झारखंड के निजी स्कूल के छात्र और छात्राएं एन सी सी में नामांकन ले पाएंगे। पटना के ग्रुप कमांडर ने बताया कि बिहार और झारखंड निदेशालय को मिलाकर अंठावन हजार सीटें एन सी सी में है। इसमें स्कूल व कॉलेज भी शामिल है। बिहार व झारखंड के स्कूल और कॉलेज में छात्र छात्राओं के नामांकन की संख्या लगभग चौवन हजार है। आपको बता दें कि इससे पहले अधिकतम सीटों का फायदा सरकारी स्कूल व कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को मिलता रहा है, लेकिन अब निजी स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों को भी एन सी सी प्रशिक्षण का लाभ मिलेगा। अगली बड़ी खबर, पप्पू यादव की रिहाई के लिए राष्ट्रपति को पत्र लेखन की शुरुआत, पहले दिन एक लाख से ऊपर हस्ताक्षर युक्त पत्र भेजा गया। जी हां, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव के कल से कार्यकर्ताओं ने भारत के राष्ट्रपति को पत्र लिखना शुरू कर दिया है, जिसकी जानकारी देते हुए पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राघवेंद्र सिंह कुशवाहा ने कहा कि कल लगभग ग्यारह सौ पैंतीस लोगों ने सौ सौ के ऊपर लोगों के संयुक्त हस्ताक्षर कराकर लगभग एक लाख से ऊपर लोगों का हस्ताक्षर युक्त पत्र महामहिम राष्ट्रपति को संप्रेषित किया गया है। यह अभियान तब तक जारी रहेगा जब तक कि एक करोड़ लोगों का हस्ताक्षर युक्त पत्र महामहिम को नहीं भेजा जाता है। पप्पू यादव जी की रिहाई होने पर यह कार्यक्रम बीच में भी रोका जा सकता है। बड़ी खबर, बिहार में पहला चलंत आर टी पी सी आर जांच केंद्र सी एम नीतीश हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। जी हां, कोरोना के अधिक से अधिक जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग ने चलंत R T P C R van की व्यवस्था किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल इस वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। बहुत जल्द चार अन्य वैन भी आएंगे। बिहार में पहला चलंत आर टी पी सी आर जांच केंद्र की शुरुआत की गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि इस वैन के आ जाने से ग्रामीण इलाकों में कोरोना जांच में सहूलियत होगी, साथ ही लोगों को समय पर जांच रिपोर्ट भी मिल पाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना जांच आने वाले खर्च को राज्य सरकार वहन करेगी। एक सैंपल की जांच में छह सौ उनचास का खर्च आता है। अगली बड़ी खबर, बिहार में मानसून की एंट्री होगी लेट, तेरह जून के पहले आने की उम्मीद नहीं, जानिए किस जिले से करेगा प्रवेश। बिहार में मानसून को किसानों के लिए जुआ कहा गया है। शायद ही कभी मानसून की एंट्री बिहार में समय पर होती है। वैसे दस जून की तिथि मानसून के प्रवेश के लिए मानक है, लेकिन हमेशा से इनकी लेट पित होती रहती है। हालांकि कभी कभी यह समय पर भी आ जाता है। इस बार बिहार में तेरह जून के पहले मानसून के आने की कोई उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग के माने तो इस साल बिहार में मानसून के तेरह जून के बाद आने की उम्मीद है। कहा गया है कि तेरह से अठारह जून तक यह बिहार में प्रवेश कर सकता है। इसके पहले अंडमान सागर और दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी में बाईस से तेईस मई के बीच मानसून आने की उम्मीद है। साथ ही यह एक जून तक केरल में प्रवेश करेगा। इसके बाद पश्चिम बंगाल, झारखंड और बिहार की ओर रुख करेगा। बिहार में पूर्णिया के रास्ते आएगा और बाईस जून तक बिहार के तमाम जिलों में इसका प्रभाव दिखने लगेगा।
और अंत की बड़ी खबर, सी बी एस ई में केवल मेजर सब्जेक्ट के ही हो सकते एग्जाम, रविवार आज राज्यों के साथ मीटिंग में हो सकता है फैसला। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बीच Central Board of Secondary Education यानी कि सी बी एस ई बारहवीं क्लास में मुख्य विषयों यानी मेजर सब्जेक्ट का एग्जाम लेने पर विचार कर रहा है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक महामारी को देखते हुए यह फैसला लिया जा सकता है कि बारहवीं क्लास में मेजर सब्जेक्ट का ही एग्जाम हो और बाकी सब्जेक्ट की मार्किंग के लिए कोई और फार्मूला अपनाया जाए। आपके जानकारी के लिए बता दें कि सी बी एस ई बारहवीं क्लास में एक सौ चौहत्तर सब्जेक्ट की पढ़ाई कराता है। इनमें से महज बीस को ही मेजर सब्जेक्ट माना जाता है। इनमें physics, chemistry, mathematics, biology, history, political science, business studies, accountancy, geography, economics और इंग्लिश शामिल है। सी बी एस ई का कोई भी स्टूडेंट कम से कम पाँच और अधिकतम से अधिक छह सब्जेक्ट लेता है। आमतौर पर इनमें चार मेजर सब्जेक्ट होते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में गरीब बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए सरकार को क्या व्यवस्था करना चाहिए। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।